इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जो हमारे घर में 100 वाट के Bulb यूज होता है और वो ख़राब हो जाता है, फ्यूज हो जाता है, तो उस Bulb से किस प्रकार से काफ़ी खूबसूरत कलरफुल डेकोरेशन के लिए हमारे घर को सजाने के लिए इस प्यारे से Bulb को किस प्रकार से बनाना है, चलिए सीखते हैं। तो सबसे पहले इस Bulb के जो ये ऊपरी हिस्सा दिख रहा है, इस हिस्से को यहाँ पे हम पिलास के माध्यम से इसे तोड़ करके निकाल देनी है, ताकि इसमें हम LED RGB light को डाल करके इसमें कनेक्शन कर सकें। इस काम को आपको थोड़ी सावधानी से करनी है ताकि इसके Bulb के शीशे ना फूटे और साथ में आपके हाथ भी ना कटे। तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से निकालनी है। उसके बाद से इसके ये जो कांच की नली दिख रही है इसे तोड़ करके बाहर निकाल देनी है। उसके बाद इसे पेचकस के माध्यम से इसके अंदर हम होल्स करेंगे। होल्स करके यहाँ पे देखिए कुछ इस प्रकार के इसके जो फिलामेंट वाला एरिया है, ये फिलामेंट वाला इसको बाहर निकाल लेनी है। उसके बाद से इसे किनारे किनारे फोड़ करके एकदम राउंड शेप में इसमें होल्स कर देनी है कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इस बॉल को एकदम से सेफली इसमें के ये जो फिलामेंट निकाल करके इसमें होल्स कर लेनी है। तो पहले इस हम मलबे को हटा लेते हैं जो कि वेस्टेज के रूप में निकला है, क्योंकि ये Bulb काफ़ी पतले कांच से बना होता है, इस चीज़ से हमारे हाथ को कटने के बहुत ही ज़्यादा रियल केस चांसेस रहती है। इसलिए उसके बाद से यहाँ पे आपको तीन वोल्ट का R G B L E D bulb लेनी है, जो कि तेरह पीसेज लगेंगे, यानी थर्टी पीसेज। तो यहाँ पे इसको लेनी है। इस प्रोडक्ट का लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ से आप इसे इजीली बेस्ट प्राइस पे परचेज कर पाएंगे। अब चलिए इस LED R G B light के कनेक्शन को समझते हैं। तो इसकी कनेक्शन हमें पैरेलल करनी, एक दूसरे के पैरेलल करनी है, यानी कि यहाँ पे देखिए कुछ इस प्रकार से जो कि पॉजिटिव नेगेटिव को सभी, सभी के पॉजिटिव नेगेटिव एक ही तरफ रहनी चाहिए और उसे किस इस प्रकार से आपको बेंड करनी है और इस पे सोल्डिंग कर देनी है। जिसका जो डिज़ाइन है यानी शेप है कुछ इस प्रकार से बनेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसी प्रकार से हमें इसमें थर्टीन का thirteen R G B L E D को इसी प्रकार से इसी डिज़ाइन में हम एक दूसरे के पैरेलल में सोल्डिंग करेंगे। सोल्डिंग करते टाइम आप एक बात का ध्यान रखिएगा, सभी के पॉजिटिव और नेगेटिव एक ही तरफ रखनी है ताकि सभी के सभी आर जी बी light का कनेक्शन एक ही जैसा रहे और सभी का सभी ग्लो करे। तो देखिए यहाँ पे कुछ इस प्रकार से हमने इसको बैंड करके यहाँ पे रखा और इसमें सोल्डिंग कर देंगे। यहाँ पे सोल्डिंग करते हुए आपको ध्यान रखनी है कि सोल्डिंग काफ़ी मजबूत होनी चाहिए ताकि टूटे ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का इसका शेप बनेगा, इसका डिज़ाइन बनेगा। इसी प्रकार से हम सभी के सभी एक दूसरे के ऊपर ऐसे करते आर जी बी light को बनाते जाएंगे, एक दूसरे के ऊपर रख के सोल्डिंग करते जाएंगे और जो इसका शेप है कुछ इस प्रकार से बनता जाएगा ऊपर की तरफ। और आप जब सभी के सभी जो थर्टीन है तेरह का तेरह RGB light को कनेक्शन कर दीजिएगा तो कुछ इस प्रकार का आपके पास डिज़ाइन और शेप बन करके रेडी हो जाएगा। तो चलिए इसमें हम वायर को कनेक्ट करते हैं।
इसमें
हम दो कलर के वायर का यूज़ करेंगे, एक ब्लैक और एक रेड कलर। तो वायर में हम पहले अच्छी तरीके से पेस्ट लगा करके और इसमें सोल्डिंग का रंगा इस प्रकार से लगा देते हैं ताकि ये अच्छी तरीके से मजबूती के साथ चल लगे। और आरजीबी के ऊपर यहाँ पे जो पॉजिटिव साइड है उसी साइड में यहाँ पे हम रेड वाले वायर को सोल्डिंग कर देंगे। उसके बाद एक और हमको ब्लैक वायर लेनी है और उस ब्लैक वायर को आरजीबी light के जो नेगेटिव वाली एरिया है, नेगेटिव वाला कनेक्शन में इसको सोल्डिंग कर देंगे। और उसके बाद से इसके वायर में हमें पतले पाइप का यहाँ पे टुकड़ा दो काट लेनी है और एक नेगेटिव में और एक पॉजिटिव में डाल देनी है ताकि इसमें जो शॉर्ट सर्किट यानी कि इसका जो नेगेटिव पॉजिटिव आपस में ना सटे और शॉर्ट सर्किट का खतरा ना रहे। ये पाइप आपको जो मेडिकल शॉप में पानी चढ़ाने के लिए यूज़ में लिया जाता है वही पाइप है, उसके टुकड़ा को यहाँ पे ले लेनी है या इसकी जगह पे आप स्लीपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद से इस Bulb में हम इस RGB LED bulb को डालेंगे। एक बात का ख्याल रखिएगा कि इसमें जब RGB LED bulb को डालिएगा तो वो Bulb इस Bulb के बिल्कुल सेंटर में रहनी चाहिए, तब भी ये ज़्यादा खूबसूरत दिखेगा। और उसके बाद से इसमें GLUE GUN के सहायता से यहाँ पे इसको जाम कर देनी है। जाम करने का मतलब इसे लॉक कर देनी है, फिक्स कर देनी है ताकि ये बिल्कुल सेंटर में रहे। तो इसको GLUE GUN से खूब अच्छी तरीके से इसके जितने भी होल्स है सभी होल्स को भर देनी है ताकि ये काफ़ी मजबूती के साथ रहे और बा ये कभी निकले ना दोबारा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छी तरीके से इसके मैंने सभी होल्स को भर दिया है इस GLUE GUN के माध्यम से। हमारा colourful एलईडी Bulb है वो बन करके रेडी हो चुका है। तो चलिए इसे हम टेस्ट करते हैं। तो इस Bulb को आप तीन चार चीज़ों से ऑपरेट कर सकते हो, यानी कि इसको पावर दे सकते हो। यहाँ पे आप मोबाइल का बैटरी यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले इसे हम मोबाइल के बैटरी से चेक करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत ये काफ़ी हाई इंटेंसिटी में जल रहा है, काफ़ी अच्छी रोशनी के साथ और काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है। मैं यहाँ पे Bulb को उतार करके दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये काफ़ी प्यारा और खूबसूरत लग रहा है। अगर आपको हमारे द्वारा बनाया गया ये प्रोजेक्ट पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ में आप अगर इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। अब चलिए इसमें हम एक और नए सिस्टम को यहाँ पे ऐड करते हैं ताकि इसे हम पावर बैंक, मोबाइल चार्जर और इवन अपने खुद मोबाइल फ़ोन से भी इसे ऑपरेट कर पाएँ। तो उसके लिए आपको एक डाटा केबल लेनी है और उस डाटा केबल में से आपको एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव यानी एक रेड वायर और एक ब्लैक वायर लेनी है। रेड वायर को रेड में, इस बॉल के रेड में और ब्लैक वायर को इस बॉल के ब्लैक वाले में कनेक्ट कर देनी है। उसके बाद यहाँ पे हम इस देख सकते हैं ये मोबाइल चार्जर है। अब इस मोबाइल चार्जर से इसे हम कंट्रोल करने वाले हैं, मोबाइल चार्जर से ऑपरेट करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि इसे किस प्रकार से इसकी इंटेंसिटी आती है, किस प्रकार से ये ग्लो करता है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें भी काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी हाई इंटेंसिटी में ये Bulb ग्लो कर रहा है। यहाँ पे मैं light को बंद कर दे रहा हूँ। अब देखिए, अब देखिए यहाँ पे कितना प्यारा और काफ़ी डिस्को डांस जैसा ऐसा लग रहा है कि ये डांस फ्लोर वाला Bulb है। अब चलिए इसे हम अपने पावर बैंक से ऑपरेट करते हैं। तो इसे हम पावर बैंक से कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे आप पावर बैंक से भी चला सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय बताइएगा कि ये प्रोजेक्ट आपको कैसा लगा, पसंद आया कि नहीं। अगर आपको कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो, कुछ भी पूछना हो इसके रिलेटेड में तो आप कमेंट से ज़रूर पूछ सकते हैं। और साथ में इस प्रोजेक्ट को बनाने में जो भी सामान यूज़ में लिया गया है उस सभी प्रोजेक्ट का जो लिंक है वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से उस लिंक से आप इसे इजीली परचेज कर पाएंगे। चलिए इसे हम मोबाइल फ़ोन से लगाते हैं। तो मोबाइल फ़ोन से चलाने के लिए यहाँ पे आपको ओटीजी चाहिए, अपने मोबाइल फ़ोन के ओटीजी लगानी है। उसके बाद से इस ओटीजी के लगा देने के बाद से इस मोबाइल फ़ोन में ये यूएसबी वाला जो हम पोर्ट लगाए हैं इसको डाल देनी है। यहाँ पे देखिए ये मोबाइल फ़ोन से भी काफ़ी अच्छी तरीके से जल रहा है और हाई इंटेंसिटी में। तो मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखते रहिए। Thanks for watching.